तो गाइज़ कैसे हो आप, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि Airtel मित्रा एप्लीकेशन का जो नया अपडेट आया है उसमें कंपनी ने एक्टिवेशन के प्रोसेस को चेंज कर दिया है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप Airtel मित्रा ऐप के ज़रिए न्यू सिम, एमएनपी सिम या आउटस्टेशन कस्टमर की सिम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइज़ वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि कंप्लीट वीडियो देखना और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और यदि आप एक रिटेलर हैं तो अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो ज़रूर टेलीग्राम पेज पर मुझे फॉलो करें। आपको एफआरसी के रिलेटेड, एमएनपी चार्ट्स, कितना कमीशन मिलेगा, सब आपको वहां पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अभी आपको बताते हैं कि Airtel मित्रा एप्लीकेशन में जो एक्टिवेशन का प्रोसेस है कंपनी ने कितना चेंज कर दिया है। सिम एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले आपको प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन जो सेकंड ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा। तो मैंने डॉक्यूमेंट टाइप में मैंने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया। तो जैसे आधार कार्ड आप सेलेक्ट करेंगे, अभी आपसे पूछ रहा है कि आप आधार कार्ड के साथ बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट के साथ एक्टिवेशन करना चाहते हैं या आधार कार्ड का फ़ोटो कैप्चर करके आप एक्टिवेशन करना चाहते हैं। तो मैं फिंगरप्रिंट के साथ एक्टिवेशन करना चाहता हूं, तो इसीलिए मैंने आधार बेस्ड बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर दिया। तो अभी आपके सामने नया पेज ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर अभी आपको वेरीफाई कस्टमर पर चेक मार्क कर देना है। जैसे आप चेक मार्क करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपके पास जो भी कस्टमर सिम लेने के लिए आया है उसका यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर इंटर करना है। जैसे आप आधार कार्ड नंबर इंटर करते हैं तो अभी आपको कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगाना होगा। सबसे पहले तो आपके पास जो भी डिवाइस है उसे अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लेना है। मेरे पास मंत्रा डिवाइस है, आपके पास मोरफो है, मंत्रा है या पी वी फाइव टेन है, उसे आप अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप कनेक्ट करने के बाद टैप टू स्कैन पर क्लिक करेंगे तो मंत्रा डिवाइस मेरा ऑन हो चुका है। मैंने कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगवा दिया। तो यहाँ पर आप देखते हैं कस्टमर का फिंगरप्रिंट मैच हो चुका है। तो रिटेलर भाइयों, यदि आप फिंगरप्रिंट डिवाइस से कस्टमर का सिम एक्टिवेट करते हैं तो कस्टमर का सिम जल्दी एक्टिवेट हो जाता है और कस्टमर को टेली वेरिफिकेशन नहीं करवानी पड़ती। आगे आपको कस्टमर की लाइव फोटो कैप्चर करनी होगी, पीछे वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखते हैं जैसे मैंने फ़ोटो कैप्चर की है वैसे आपको कैप्चर करनी है। तो जैसे आप फोटो कैप्चर करने के बाद सबमिट करेंगे तो आगे आप देख सकते हैं कि कस्टमर की डिटेल ऑटोमेटिक ही फिल हो चुकी है, आपको कुछ भी फिलअप नहीं करना। आगे आपको कस्टमर का एक अल्टरनेट नंबर देना होगा, इस पर कोई भी ओटीपी नहीं आने वाला। और आगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पर्सन विद डिसेबिलिटी, यदि पर्सन डिसेबल है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर क्लिक कर देना है। आगे आपको कनेक्शन डिटेल, आप नया सिम लेना चाहते हैं, एमएनपी सिम लेना चाहते हैं या आप कोई नया नंबर जैसे चूज़ your number select करना चाहते हैं, वो आगे आपको डिटेल सेलेक्ट करनी होगी। तो मैं नया नंबर लेना चाहता हूँ, वो भी मैं चूज़ करके तो मैंने सी वाई एन पर क्लिक कर दिया है। जो भी मैं नंबर लेना चाहता हूँ वो मुझे यहाँ पर इंटर कर देना है। एट फोर एट सिक्स मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो अभी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे नंबर आ चुके हैं जिसके लास्ट डिजिट एट फोर एट सिक्स है। तो मैं एक नंबर सेलेक्ट कर लूँगा। जैसे मैंने सेलेक्ट किया फिर मुझे रिजर्व पर क्लिक कर देना है, यस I want पर क्लिक करना है। तो मेरा नंबर ये सेलेक्ट हो जाएगा। तो आगे आपको सिम नंबर स्कैन करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपके पास वाइट सिम होना चाहिए। Airtel की दो तरह की सिम आती है, एक पर ऑटोमेटिक कंपनी नंबर देती है, एक ऐसा नंबर होता है जिस पर उसे वाइट सिम कहा जाता है, उसको आपको स्कैन कर लेना है। वो सभी पर काम आ जाती है, जैसे M N P, normal, upgrade पर भी काम आ जाती है। आगे आपको F R C plan select करनी है। मैंने 265 की एफ आर सी सेलेक्ट कर ली है। यदि आप जानना चाहते हैं कि कितना कमीशन मिलने वाला है तो आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। और आगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आपसे पूछा जाएगा कि आप क्या काम करते हैं, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप अपना खुद का काम करते हैं तो आपको सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेना है। आपके पास कितने नंबर है वो आपको सेलेक्ट करना है, कौन सा है। लास्ट में आपको डेकोरेशन बाय कस्टमर पर चेक मार्क कर देना है और डेकोरेशन बाय पोज पर चेक मार्क कर देना है। जो भी पोज का रिटेलर रहेगा उसको लास्ट में अपना फिंगरप्रिंट लगाना है। जैसे फिंगरप्रिंट लगाता है तो अभी मैं आपको लगाकर बताता हूँ। जो भी रिटेलर रहेगा उसको लास्ट में अपना एक बार फिंगरप्रिंट लगाना है। तो एक्टिवेशन का प्रोसेस कंपनी ने बहुत ही सिंपल कर दिया। एक बार कस्टमर का अंगूठा लगेगा और लास्ट में रिटेलर का अंगूठा लगेगा और सिम एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने डिवाइस को कनेक्ट कर लिया अपने मोबाइल के साथ। तो यहाँ पर जैसे मैं फिंगरप्रिंट पर टैप टू स्कैन पर क्लिक करूंगा तो मेरा फिंगरप्रिंट डिवाइस ऑन हो जाएगा।
तो।
अभी आप देख सकते हैं कि मेरा फिंगरप्रिंट डिवाइस ऑन हो चुका है। जो भी रिटेलर है उसे यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट लगाना है। जैसे रिटेलर फिंगरप्रिंट लगाने के बाद सबमिट करेगा तो कस्टमर की सिम विद इन फाइव मिनट के अंदर एक्टिवेट हो जाएगी। तो I hope कि आपको कंप्लीट वीडियो समझ आ चुकी होगी। किसी अन्य प्रकार की आपको सहायता चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।